जय श्री राधे, जय श्री हरि कृष्णा। आंवला नवमी, जिसे हम इच्छा नवमी या अक्षया नवमी के नाम से भी जानते हैं, ये कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को मनाया जाता है। इस दिन व्रत करने से जिन व्यक्तियों को संतान प्राप्त नहीं हुई है, उनको संतान की प्राप्ति होती है, सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। इस दिन आंवले के वृक्ष के नीचे भोजन करना बहुत ही श्रेयस्कर माना जाता है। आंवले और विष्णु भगवान की पूजा करने से मनवांछित फल प्राप्त होते हैं। विष्णु भगवान की जय। पौराणिक कथाओं के अनुसार आंवला नवमी की कथा इस प्रकार है। एक व्यापारी और उसकी पत्नी जो काशी में रहते थे, उनके कोई संतान नहीं थी। इसी कारण व्यापारी की पत्नी हमेशा दुखी सी रहती थी और उसका स्वभाव भी चिड़चिड़ा हो गया था। एक दिन उसे किसी ने कहा कि अगर वो संतान चाहती है तो वह किसी जीवित बच्चे की बलि भैरव बाबा के सामने दे, इससे उसको संतान की प्राप्ति होगी। लेकिन जब उसने यह बात अपने पति से कही तो पति को यह बात फूटी आंख न भाई। पर व्यापारी की पत्नी को संतान प्राप्ति की बहुत चाह थी। उसकी इस चाह ने इस तरह से बांध दिया कि उसने अच्छे बुरे की समझ को ही त्याग दिया और एक दिन बच्चे की बलि भैरव बाबा के सामने दे दी, जिसके परिणाम स्वरूप उसे कई रोग हो गए। अपनी पत्नी की यह हालत देख व्यापारी बहुत दुखी था। उसने इसका कारण पूछा, तब उसकी पत्नी ने बताया कि उसने एक बच्चे की बलि दी थी, उसी के कारण ऐसा हुआ। यह सुनकर व्यापारी को बहुत क्रोध आया और उसने क्रोध में अपनी पत्नी को बहुत मारा। पर बाद में उसे अपने पति की दशा पर दया भी आई और उसने सलाह दी कि वो अपने इस पाप की मुक्ति के लिए गंगा में स्नान करे और सच्चे मन से प्रार्थना करे। व्यापारी की पत्नी ने वही किया। कई दिनों तक गंगा स्नान किया और तट पर पूरी श्रद्धा के साथ पूजा की। इससे प्रसन्न होकर माता गंगा ने एक बूढ़ी औरत के रूप में व्यापारी की पत्नी को दर्शन दिए और उन्होंने कहा कि उसके शरीर के सारे विकार दूर करने के लिए वो कार्तिक मास शुक्ल पक्ष की नवमी के दिन वृंदावन में आंवले का व्रत रख उसकी पूजा करेंगी तो उसके सभी कष्ट दूर होंगे। बोलो, आंवला नवमी की जय हो, विष्णु भगवान की जय हो। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा।